नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न राशि के बारे में और उनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें जो कि 2024 में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नए वर्ष में खर्चों के बावजूद आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ रहेगी। कोर्ट कचहरी तथा जायदाद के कामों में भी कदम बढ़त की ओर, परंतु झमेलों में रहेगा। पेचीदगियों से निपटना पड़ सकता है। हल्की सोच वाले साथी भी आपको टांग खींचने में व्यस्त रहेंगे। जनवरी के आरंभ से आम हालात अनुकूल, मगर बाधाएं रुकावटें भी उभरती सिमटती रहेंगी। 15 जनवरी से स्वभाव में क्रोध उत्तेजना बढ़ेगी। 6 फरवरी से समय बेहतर बनेगा। उलझनों मुश्किलों पर आपका नियंत्रण बढ़ेगा। 7 मार्च से घटिया साथियों से फासला रखें। फिर 14 मार्च से आप में हिम्मत, उत्साह, जोश बढ़ेगा। 1 अप्रैल से मित्र कामकाजी साथी सहयोग करेंगे। 1 मई से यत्न करने पर आपकी योजना कुछ आगे बढ़ेगी। फिर 19 मई से मजबूत सितारा ज्यादा शक्तिशाली बनेगा। 13 जून से शत्रु जोर पकड़ सकते हैं, परंतु 7 जुलाई से शत्रुओं का जोर घटने लगेगा। 17 अगस्त से ग्रह सेहत के लिए ढीला बनेगा, पाँव फिसलने की आशंका भी रह सकती है। 25 अगस्त से विचारों में नकारात्मकता बढ़ेगी, किसी बने बनाए काम को बिगड़ने की आशंका। 18 सितंबर से किसी सरकारी काम को हाथ में लेने के लिए समय उत्तम रहेगा, परंतु 16 अक्टूबर के बाद किसी सरकारी काम को हाथ में लेने से संकोच करें, क्योंकि ग्रह उलझनों और पेचीदगियों वाला होगा। 20 अक्टूबर से पारिवारिक मोर्चे पर भी नाराजगी, तनातनी रहने की आशंका रहेगी। 16 नवंबर से समय आमदन के अच्छा बनेगा। तो ये थी मकर राशि से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें।